प्यारे श्रामिक भाईयों और बहनों, किसाम देश का अन्नदाता है, तो श्रामिक और कांगार देश का राष्टर में माथा। हर देश वासी को असीम दर्द हुआ, जब हजारों श्रामिक भाईयों और बहनों को सैक्रों किलो मीटर, भूके, प्यासे, मजबूरी में पैदल घर वापस जाते देखा। मुझे मालूम है कि आज भी देश के अलग-अलग कोनों में लाखोश रामिक भाईयों और बहन मुश्किल में पसे हैं, और कुरोना महामारी के इस समय में घर वापस जाने के लिए इंतजार कर रहे हैं। साधन और पैसा तो दूर की बात है, पूरे राशन तक की व्यावस्था नहीं और नहीं लोगडाउन की इस घरी में काम का कोई इंतजार। आए दिन जब देश के अलग-अलग खोनों से उत रही है हमारे श्रामिक भाई और बहनों की आवाज और पीड़ा को हम सब सुनते देखते हैं। तो लगता है कि यह आवाज परिवार के एक सदास्य की है, यह आवाज एक मां की है, एक पती की है, एक बेटे की है, जो अपने बच्चों पत्नी मां बाप तक पहुंचना चाहता है। इस पुखार ने सच मुझ हम सब का दिल चुआ है। मुझे और हर साथी को यह देखकर और भी पीड़ा कोठी कोठी है, कि संकत की इस घड़ी में भारत सरकार रेल मंट्राले घर वापस लौतने के लिए रेल यात्र का किराया और स्पेशल चार्ज वसूल रहे। उमीद थी कि दाम में आए हजारो करोर रुपे पर पहला आदिकार हमारे वराष्ट लिर्मताओ का होगा। और इस पैसे का इस्तमाद आप सब को सुरक्षित और निशुल रेल यात्रा के लिए सबसे पहले किया जाएगा। पीड़ा यह भी है कि ऐसा हुआ नहीं। यह विकत हालाच देखकर कंग्रेस पार्थी ने निर्ने लिया कि हर प्रदेश में जरूरत मंद श्रामिक भाईयों और बहनों के घर लॉट्स में की रेल यात्रा का खर्च उठाएंगे। मैं उमीद करती हूँ कि आप सब जल्दी से जल्दी अपने प्रियजनों के पास पहुँच उपाएंगे। महात्मा गांदी ने कहा था कि खुद को खोजने का सबसे अच्छा तरीका है। खुद को दूसरों की सेवा में खोधो। सेवा का यह संकल्प ही हमारे श्रामिक भाई और बहनों को उनके घर तक सुरक्षित वापस पहुचाने की हमारी प्रेढ़ना है। इसकार्टाव्यको हम मस्भूती से निवाएंगे। जैहेंगे।